दोस्तों, electronics corporation of India limited यानी कि ECIL के तरफ से अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन निकाली गई है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि कैसे आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई करने की क्या-क्या प्रोसेस है, और मैं आपको बताऊंगा कि इसकी जो स्टार्टिंग डेट है, एंडिंग डेट है, कब तक है, कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाली है, अप्लाई करने के बाद आपको क्या करनी है, इस तरह की सारी चीज़ें आगे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो में कंप्लीट एंड तक बने रहिए और वीडियो को कंप्लीट एंड तक वॉच कीजिए। वीडियो एंड तक देखने के बाद अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर सही कर दीजिए। तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर एक लिंक दी है, जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप electronics corporation of India limited यानी कि ECIL के इस ऑफिशियल साइट पर आ जाएंगे, जिसमें आपको जॉब डिटेल्स यहाँ पर दी गई होगी। इसी में आप आएंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि तेरह नौ दो हज़ार चौबीस से इसके लिए ऑनलाइन स्टार्ट हो चुकी है और उनतीस नौ दो हज़ार चौबीस तक आप इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। साथ ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो डेट दी गई है वो सात दस दो हज़ार चौबीस से लेकर नौ दस दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है। अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हैं तो आपको इतने डेट के पीरियड में अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कहाँ जाना होगा, किस एड्रेस पर, वो सारी चीज़ें भी मैं आपको बताने वाला हूँ आगे वीडियो में। Then आपको यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। आप फॉर्म फिल करने के बाद अगर अपनी प्रिंट आउट नहीं निकाल पाते हैं तो आपको यहाँ पर रीप्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक कर कर अपनी फॉर्म की जो प्रिंट है उसे भी आपको निकाल लेनी है। आगे अगर मैं इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपने टेंथ प्लस ITI यानी कि आपने अगर किसी भी इन सारी ट्रेड में से किसी भी ट्रेड में ITI करके रखी है तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। टोटल चार सौ सैंतीस पोस्ट के लिए ऑनलाइन वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें यहाँ पर फिटर के लिए, इलेक्ट्रीशियन के लिए, मैकेनिकल के लिए सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। वेंडर के लिए आप यहाँ पर एक बार इसे अच्छे से देखेंगे, फिर आप स्क्रॉल कर कर आएंगे तो अगर आपकी एज अठारह साल से ऊपर है तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप जनरल कैंडिडेट है तो आपकी मैक्सिमम एज जो है वो पच्चीस साल होनी चाहिए। ओबीसी है तो मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल होनी चाहिए। एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी मैक्सिमम एज जो है वो तीस साल होनी चाहिए। इसी तरह से यहाँ पर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी वालों को दस साल की अलग से छूट दी जाती है। इस तरह आप यहाँ पर सारी चीज़ों को देख पाएंगे। फिर आप यहाँ नीचे आएंगे तो आपकी जो अप्रेंटिसशिप की पीरियड होने वाली है वो एक साल की पीरियड रहने वाली है। उसके बाद आपकी जो क्वालिफिकेशन पूछी गई है, अगर आपने आईटीआई पास की है और उसकी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर नीचे आनी है, कुछ कुछ सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। उसके बाद अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इस एड्रेस पर जानी होगी। फिर उसी तरह से आपको यहाँ पर स्क्रॉल कर कर नीचे आनी है। इस तरह की आपको सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर दी गई है। आगे मैं आपको बता दूं कि इसकी जो ऑफिशियल पीडीएफ की लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लगा दी है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने में यह पीडीएफ ओपन हो जाएगी। आप एक बार इसे अच्छे से रीड करेंगे। उसके बाद आपको ऑनलाइन अगर करनी है तो ऑनलाइन करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर चली आनी है, इसकी भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दी दी है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रही होगी, click here to apply for the ITI apprenticeship के लिए, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद आपके सामने में इस तरह की पेज ओपन होगी। अब यहाँ से आपको पोस्ट नेम सबसे ऊपर पर दिखाई देगी, यहाँ पर आप इसे चेंज नहीं कर पाएंगे आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए। उसके बाद आपको यहाँ पर MSDE registration number enter करनी है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको MSDE की वेबसाइट पर जाकर रजिस्टर करनी होगी, उसके बाद इसे आप डाल सकते हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वेबसाइट पर रजिस्टर नहीं कर पा रहे होंगे या फिर आप इस फॉर्म को अगर अपने से फिल नहीं कर पा रहे होंगे तो आपको स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रही होगी, इस नंबर पर आप कॉल कर कर इस फॉर्म को हमारे टीम के थ्रू फिल करवा सकते हैं। हमारी टीम आपकी रजिस्ट्रेशन MSDE की इस वेबसाइट पर भी कर देगी और इस फॉर्म को भी step by step A to Z fill कर कर दे देगी। उसके लिए मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ का एक मिनिमम अमाउंट पे करना होगा। तो अगर आप चाहते हैं इस फॉर्म को हमारी टीम के थ्रू फिल करवानी तो आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रही होगी, इस नंबर पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर कैंडिडेट नेम इंटर कर देनी है, फादर्स नेम इंटर करनी है, मदर्स नेम इंटर करनी है। फिर आपको अपनी जेंडर सेलेक्ट करनी है, यहाँ पर क्लिक कर कर आप मेल फीमेल जो भी कैंडिडेट है उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको इस कैलेंडर पर क्लिक करनी है। फिर आपको यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेनी है, आधार कार्ड के नंबर को इंटर करनी है, मोबाइल नंबर को यहाँ पर इंटर कर देनी है, ईमेल आईडी आपको इसके नीचे इंटर कर देनी है। फिर आपकी जो करंट एड्रेस है उस एड्रेस को यहाँ पर इंटर कर देनी है। फिर आपको यहाँ पर स्टेट ऑफ डोमिसाइल पूछी गई है तो यहाँ पर आपको क्लिक करनी है। अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस दिखाई देगी, एक तेलंगाना और दूसरी अदर्स। अब यहाँ पर बात आती है कि ये क्या फॉर्म ऑल इंडिया कोई भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए जब आप नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे और यहाँ पर स्क्रॉल कर कर नीचे आएंगे, अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगी कि how to apply में कि तेलंगाना स्टेट ओनली, यानी कि सिर्फ और सिर्फ तेलंगाना स्टेट के कैंडिडेट ही इसके लिए एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। तो अगर आप किसी और स्टेट से बिलोंग करते होंगे तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर तेलंगाना स्टेट अपनी चूज कर लेनी है, इस पर क्लिक करके तेलंगाना चूज करनी है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट नेम आपको इंटर करनी है, कैटेगरी आपको इंटर कर लेनी है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है या नहीं है, यस या नो कर लेनी है। उसके बाद आपको आपकी आईटीआई की ट्रेड यहाँ पर इंटर करनी है, आपने किस ट्रेड में अपनी आईटीआई करके रखी है। फिर इंस्टीट्यूट की नेम इंटर करनी है, इंस्टीट्यूट की सिटी इंटर करनी है, इंस्टीट्यूट टाइप आपकी इंस्टीट्यूट की टाइप की थी, गवर्नमेंट थी या फिर प्राइवेट थी, उसे आपको इंटर करनी है। फिर आपने कितने मार्क्स हासिल किए थे आईटीआई में वो आपको यहाँ पर इंटर करनी है। टोटल कितने मार्क्स की आपकी एग्जामिनेशन हुई थी वो आपको यहाँ पर इंटर करनी है। परसेंटेज आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर दिखाई देगी। उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है।
आगे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही अब आपके सामने में यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। आपको प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी है। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपकी जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगी और आपके सामने में इस तरह की पेज ओपन हो जाएगी। अब आपकी जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर सिग्नेचर अपनी कर लेनी है। यहाँ पर सारी चीज़ें आपको करके अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हैं तो इसी को आपको वहाँ पर ले जानी होगी। और अगर आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करनी हो तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगी। यहाँ पर क्लिक कर कर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर कर यहीं से रख पाएंगे। डाउनलोड करके रखने के बाद आपको स्क्रॉल कर कर नीचे आनी है, then यहाँ पर ओके कर देनी है। ओके करने के बाद अगेन आप इसी तरह के साइट पर आ जाएंगे, यानी कि आपकी जो फॉर्म है वो फिल हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर आनी है और अगर आपको फिर से प्रिंट करनी है तो रीप्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी एडवर्टाइजमेंट नंबर इंटर करनी है, आधार नंबर इंटर करनी है, एप्लीकेशन की नंबर इंटर करनी है और प्रिंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने में रजिस्ट्रेशन जो आपने अभी की है उसे डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। सो I hope दोस्तों कि इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप भी electronics corporation of India limited की इस अप्रेंटिसशिप फॉर्म को ऑनलाइन करना आसानी से सीख चुके होंगे। और अगर आपको कोई भी डाउट हो या फिर आप अगर इस फॉर्म को अपने से अप्लाई नहीं कर पा रहे होंगे तो आपको स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रही होगी। इस नंबर पर कॉल कर कर आप इस फॉर्म को हमारे टीम के थ्रू फिल करवा सकते हैं। उसके लिए मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ का एक मिनिमम अमाउंट पे करना होगा। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इस फॉर्म को हमारी टीम के थ्रू फिल करवानी हो तभी आप दिए गए नंबर पर कॉल करें। और अगर आपको कोई जर्नल क्वेरीज हो तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स पर पूछ लें, क्योंकि फ़ोन कॉल पर कोई भी जर्नल क्वेरीज आपकी सॉल्व नहीं की जाएगी। तो वीडियो एंड तक देखने के बाद अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर भी रख सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ।